हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है फास्ट इन्फॉर्मेशन में। राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग पटना की तरफ से एक और नया न्यूज आ गया है। विशेष सर्वेक्षण अमीनों की अब एग्जाम होगा। इस एग्जाम के आधार पर अगर आप एग्जाम में फेल होते हैं तो आपको नौकरी से हटा दिया जाएगा। साथ ही दोस्तों, कितने मार्क का एग्जाम होगा, मार्क एग्जामिनेशन में पास मार्किंग क्या रहेगा। साथ ही अब ये बहुत बड़ी अपडेट आ गया है कि नौकरी अब साठ वर्ष तक होने वाला है। साथ ही दोस्तों, वेटिंग कैंडिडेट के लिए एक आवश्यक नोटिफिकेशन भी हम इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और अंत तक देखना ना भूलें। दोस्तों बता दूं, जैसे कि आप देख सकते हैं दैनिक जागरण पेपर के माध्यम से भी ये क्लियर कर दिया गया है, परीक्षा में दस से कम नंबर वा-, लाने वाले अमीन हटेंगे। अब आपको जो एग्जाम होगा उसमें कम से कम दस नंबर लाना है। साथ ही दोस्तों ऐसे भी नियम बनाया गया है जिनमें आपको नंबर अगर अधिक लाते हैं और थोड़ा कम रहता है पास नंबर से, तो आपको सुधार करने का मौका दिया जाएगा। साथ ही दोस्तों ये भी देख सकते हैं हिंदुस्तान पेपर के माध्यम से भी यहाँ पर क्लियर बता दिया गया है, प्रशिक्षण के बाद परीक्षा में फेल हुए अमीन को नौकरी से हटाया जाएंगे। तो अब आप लोग को अमीन जितने भी हैं उनको प्रशिक्षण हो गया है, अब अब उनकी नियुक्ति भी हो चुकी है, अब उनको एग्जाम लिया जाएगा और उस एग्जाम के बेसिस पर आपकी नियुक्ति होगी या नौकरी से हटेंगे। सारे डिटेल्स हम इस वीडियो के माध्यम से बताते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम बड़ी अपडेट हम आपको बता दूँ, अमीन अस्थायी कर्मी की तरह साठ साल तक उम्र की सेवा में रहेंगे। यहाँ पर देखिए स्पष्ट बता दिया है, अब जो अमीन जितने भी बहाल हुए हैं साठ साल तक उम्र की सेवा तक रहेंगे। अब आपको कॉन्ट्रैक्ट पर ही रहना है, संविदा पर ही रहना है, लेकिन साठ साल से पहले अब आपको नौकरी से नहीं हटाया जाएगा, ऐसा नोटिफिकेशन यहाँ पर दिया गया है। चलिए हम डिटेल्स में दिखाते हैं इस सारे नोटिफिकेशन को। बता दूँ दोस्तों, इस बार नवनियोजित अमीन और प्रखंड में बनने वाले आधुनिक अभिलेखागार को लेकर सरकार ने कड़ा रुख अख्तियार कर लिया। ट्रेनिंग के बाद परीक्षा में किसी अमीन को दस प्रतिशत से कम नंबर आएगा तो उनकी नौकरी जाएगी। यहाँ पर देखिए स्पष्ट लिख दिया, कम से कम नंबर आपको दस नंबर लाना पड़ेगा। एग्जाम की बात करें तो टोटल आपको सौ नंबर का एग्जाम लिया जाएगा, उसमें आपको अगर दस नंबर से कम आता है तो आपकी नौकरी चली जाएगी। साथ ही दोस्तों यहाँ पर यह भी बताया है, अपर मुख्य सचिव प्रशिक्षण के बाद हुई परीक्षा में खराब प्रदर्शन करने वाले अमीनों को कारण बताओ नोटिस जारी करने का निर्देश दिया है। विभाग के निर्देश जयसिंह ने बताया कि चालीस फीसदी से कम अंक लाने वाले कर्मियों की संख्या पचहत्तर है, इनसे स्पष्टीकरण मांगा जा रहा है। दस प्रतिशत से कम अंक लाने वाले अमीनों की नोटिस देकर पद से हटाने की कार्रवाई की जाएगी। यहाँ पर देखिए निदेशक जय सिंह हैं, वो डायरेक्ट इस बात को कह रहे हैं कि चालीस प्रतिशत से कम नंबर लाने वाले कैंडिडेट ऐसे हैं जो कि सेवेंटी फाइव है। चार सौ सतासी नवनियोजित अमीन बहाली हुए हैं, जिसमें पचहत्तर अमीन ऐसा है जिसका नंबर चालीस परसेंट से कम नंबर है। वहीं पर यह भी बता दिया गया है कि इनको स्पष्टीकरण मांगा जाए कि इनके नंबर कम क्यों आया है, तो इस पर स्पष्टीकरण भी निकाल दिए जाने का आदेश मिल गया। साथ ही दोस्तों अगर दस नंबर से कम आता है आपको तो अमीन से नोटिस देकर उससे कार्रवाई करने का भी आदेश दे दिया। तो इस बीच बता दूं दोस्तों, अगर आपके पास दस से चालीस नंबर आता है तो कैंडिडेट को बेहतर मौका दिया जाएगा सुधार करने का, आप सुधार करके अगले एग्जाम में पास करके आप नौकरी बचा सकते हैं। तो ये भी बहुत बड़ी अपडेट है कि आपको सुधार करने का भी मौका दिया गया। साथ ही आप देख सकते हैं यहाँ पर साठ साल की नौकरी का भी बहुत बड़ी अपडेट सरकार दे दी है। तो आप निश्चिंत होकर जॉब करिए, अच्छा से जॉब करिए, अब आपको साठ साल तक लिए नौकरी फिक्स हो गया है। साथ ही दोस्तों अब हम वेटिंग कैंडिडेट के लिए एक और न्यूज़ बता दूं कि वेटिंग जो भी कैंडिडेट है उसको थोड़ा और वेट करना पड़ेगा, क्योंकि अभी कोरोना के टाइम में कोई बातें इस पर अभी नहीं चल रही है ऑफिस जानकारी के अनुसार। साथ ही दोस्तों वेटिंग कैंडिडेट का क्या वेटिंग कैंडिडेट का रिजल्ट आएगा या नहीं, ये भी बहुत बड़ी क्वेश्चन है। तो वेटिंग कैंडिडेट का हम बता दूँ, अगर आपकी नियुक्ति होगा तो वेटिंग वाले की ही नियुक्ति होगा, इतना श्योर रहिए, वेटिंग कैंडिडेट को ही लिया जाएगा अमीन में अगर जब भी होता है तो, क्योंकि वेटिंग का जो लिस्ट बनाया गया है वो इसलिए बनाया गया है। तो थोड़ा धैर्य रख के अब आप लोग को वेटिंग वाले के नियुक्ति होंगे इतना ज़रूर है, लेकिन कब होंगे इसका कोई नोटिफिकेशन अभी तक ऑफिस की तरफ से जारी नहीं किया गया है। जैसे ऑफिशियल नोटिस कोई आते हैं तो हम आपको ज़रूर बताएंगे, लेकिन इतना श्योर है कि वेटिंग कैंडिडेट का ही अमीन में ज्वाइन होने की एकदम 99% संभावना है। तो दोस्तों देखते रहिए फास्ट information, इसी तरह के सारा जानकारी हम आपके बीच शेयर करते रहते हैं। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही दोस्तों अगर BTSC से रिलेटेड जानकारी चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, वहां पर आपको हम लिंक दे दिए हैं BTSC का, वहां पर क्लिक करके आप डायरेक्ट वेबसाइट पर पहुंच करके वहां से BTSC से संबंधित सारा जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो डिस्क्रिप्शन में जाइए, लिंक पर एक बार क्लिक करके आप BTSC से रिलेटेड हर अपडेट हमेशा पाइए। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में नए खबरों को लेकर के, तब तक देखते रहिए fast information. Thank you for watching.